आज बिहार की दो हाई प्रोफाइल सीटों से भी नामांकन होने जा रहा है। एक तरफ हाजीपुर से एल जे पी के उम्मीदवार चिराग पासवान, जिन पर रामविलास पासवान की विरासत को बचाने की चुनौती है, तो दूसरी तरफ सारण सीट पर आज राजीव प्रताप रूडी पर्चा दाखिल करेंगे। रूडी तीसरी बार जीत को लेकर आश्वस्त नजर आ रहे हैं, यानी कि वो हैट्रिक लगाने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस बार उनका जो मुकाबला है वो लालू प्रसाद यादव की बेटी से है, क्योंकि लालू के गढ़ में ही चुनौती दे रहे हैं राजीव प्रताप रूडी। दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस पे राजीव प्रताप रूडी ने जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार उनके सामने लालू की बेटी सारण से ताल ठोक रही हैं। मेरे साथ मेरे सहयोगी नीतीश चंद्रा भी बने हुए हैं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए। देखिए, दो हाई प्रोफाइल सीट है नीतीश, और इन दोनों ही सीटों पर बी जे पी की, एन डी ए की कोशिश ये होगी कि आज नामांकन के जरिए अपने प्रत्याशियों के शक्ति प्रदर्शन किया जाए, अपनी ताकत का एहसास कराया जाए। क्या तैयारी है?
जी हाँ, बिल्कुल, दोनों ही सीटें एन डी ए के लिए काफ़ी अहम है। दो बड़े चेहरे बिहार से, चिराग पासवान और राजीव प्रताप रूडी, दोनों नॉमिनेशन फाइल करने जा रहे हैं। और जाहिर है एक प्रतिष्ठा का सवाल भी है चिराग पासवान का। आपको याद होगा हाजीपुर की सीट के लिए परिवार में ही चाचा से किस तरह से उनकी जो है बगावत चल रही थी, चाचा लगातार ये जिद कर रहे थे, आखिरकार ये सीट उनको मिली है। और एन डी ए ने जब चिराग से गठबंधन किया है तो ऐसे में जो पासवान वोट बैंक है जिस पर चिराग का दावा है, उसके लिए एक बड़ी जिम्मेदारी है, उसकी परीक्षा होनी है। तो चिराग पासवान के लिए हाजीपुर काफ़ी अहम, और रामविलास पासवान इसी सीट से लगातार लड़ते रहे। गिनीज बुक में उनका नाम भी दर्ज हुआ सबसे अधिक वोटों से जीतने की वजह से। तो चिराग के लिए उस जीत को बनाए रखना एक बड़ी चुनौती होगी। और दूसरी तरफ राजीव प्रताप रूडी का मुकाबला लालू यादव की बेटी से है। हालांकि राजीव प्रताप रूडी का कहना है कि वो तो राबड़ी देवी को हरा चुके हैं, लालू यादव के समधी को हरा चुके हैं। ऐसे में यदि लालू परिवार का एक और चेहरा यदि फिर सामने है तो ऐसी कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन निश्चित रूप से जिस तरह से रोहिणी लगातार वहां प्रचार कर रही है, लालू यादव का पूरा परिवार वहां पर जमा हुआ है, लगातार वहां सभाएं हो रही हैं, तो ऐसे में इस बार सारण की जो लड़ाई है वो भी दिलचस्प मानी जा रही है। वहां पर जो वोट बैंक है, जो जातीय समीकरण है, वो भी बिल्कुल नेक टू नेक है। यादव और राजपूत वोट बैंक के बीच वहां मुकाबला माना जाता है। और यदि हम हाजीपुर की बात करें तो यहाँ दो दलित जातियाँ हैं, पासवान और रविदास, उनके बीच मुकाबला माना जाता है। आर जे डी ने रविदास चेहरे को मैदान में उतारा है और चिराग पासवान जाहिर है खुद पासवान जाति से आते हैं। तो ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि तमाम जो दूसरी जातियां हैं जो गठबंधन जिस पर दावा करती हैं, उनका सहयोग किसको कितना मिल पाता है। तो ऐसे में जब यहाँ चुनाव होंगे तो जाहिर है ये चीज़ें देखने को होंगी।
जी बिल्कुल, देखिए इन दोनों ही सीटों पर मुकाबला बड़ा दिलचस्प है, लेकिन आज दोनों ही प्रत्याशी नामांकन दाखिल करेंगे। चुनौती बहुत है, क्योंकि इस बार अपने स्ट्राइक रेट को बी जे पी मेंटेन रखना चाहेगी, एन डी ए मेंटेन रखना चाहेगी, और एक सीट जो एन डी ए से बिहार में छूटी थी दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में, इस बार वो सीट भी जीतने की कोशिश की जाएगी।